दोस्तों, थोड़ा तेज बोलने वाला हूं क्योंकि हम लोग थोड़ा लेट चल रहे हैं। टाइटल आपको अजीब लग, अजीब लगेगा, लेकिन इस पे हम बाद में लौटेंगे। डार्क से हम क्या कहना चाहते हैं इस पर वापस लौटेंगे। भाजपा जब से सत्ता में आई है, देश के ऊपर फासीवाद का खतरा बढ़ता चले जा रहा है। भाजपा और उसके पीछे की जो संगठन है आरएसएस, और उन्होंने जो दर्जनों अलग-अलग संगठन पैदा किए हैं, उन सब लोगों ने इस देश के ऊपर, इस देश की पूरी जो संविधान में जो बुनियादी प्रिंसिपल्स रखे थे उस पर एक जोरदार हमला बोला हुआ है। लेकिन पहले एक सवाल को एड्रेस करें। कई बार जब हम लोग भाजपा की बात करते हैं और उसके आरएसएस से रिश्तों की बात करते हैं, तो जिस तरह ने, जिस तरह से उन्होंने अपने चेहरे दिखा रखे हैं, उसमें कई बार ये लगता है कि भाजपा अलग है, आरएसएस अलग है। लोग बोलते हैं कि अरे भाई मोदी तो बोलते हैं सबका साथ सबका विकास, तो मोदी और आरएसएस में अंतर्विरोध बहुत सारे लोगों को लगता है। उसका कारण यह है कि वो बारीकी में तथ्य नहीं देखते। पिछले साल आरएसएस का एक कॉन्क्लेव हुआ दिल्ली में, जहां पर इस देश के प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री और गृह मंत्री, होम मिनिस्टर तीनों मौजूद थे और तीनों ने आरएसएस के सामने पिछले 15 महीने में क्या किया है उसकी रिपोर्ट रखी। जैसे हम आपके सामने रिपोर्ट रख रहे हैं, वैसे उन्होंने अपने जिन लोगों के प्रति वो अपने आप को जिम्मेदार समझते हैं उनके सामने रिपोर्ट रखी। हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि नरेंद्र मोदी पिछले 40 साल से आरएसएस के होल टाइमर यानी उनके प्रचारक रहे हैं और 80 के दशक में उनको बकायदा भाजपा के भीतर काम करने के लिए आरएसएस ने भेजा था। भाजपा, ये सही बात है कि उसको संविधान कहने के लिए मानना पड़ेगा, क्योंकि चुनाव लड़ने हैं तो संविधान मानना पड़ेगा। भले ही वो संविधान में कुछ सुधार का प्रस्ताव रखते हो, लेकिन अंततः उनको ये बोलना पड़ेगा कि भाई हम इस संविधान को मानते हैं, चुनाव की प्रक्रिया को मानते हैं, कानून को मानते हैं। लेकिन हमको यदि इस देश के ऊपर जो खतरा मंडरा रहा है वो समझना है, तो भाजपा का ये जो चेहरा है उसको न देखकर उसके पीछे की जो ताकत है उसको समझना जरूरी होगा, तभी हमको असलियत समझ में आएगी।
यानी आरएसएस को समझना होगा। आरएसएस की विचारधारा एकदम स्पष्ट है। हिंदुत्ववाद और हिंदुइज्म में फर्क है। हिंदुत्ववाद एक विचारधारा है और हिंदुत्ववाद का आरएसएस का मतलब यह है कि वो इस देश के सारे हिंदुओं को एकत्रित करना चाहते हैं। इस देश में चार हजार से ज्यादा अलग-अलग कम्युनिटीज हैं, यानी जिनमें भाषा का फर्क है, संस्कृति का फर्क है, खान-पान का फर्क है, बहुत ही विविध हमारा देश है। आरएसएस ने हर अलग-अलग कम्युनिटी के लिए संगठन खड़े किए हुए हैं उनके भीतर काम करने के लिए, ताकि उनको वो कोशिश कर रही है कि ये जो सारे अलग-अलग कम्युनिटीज हैं, मेरा मतलब है मुसलमानों और क्रिश्चियंस वगैरह को छोड़कर, उन सबको वो एक ताने बाने में बुनना चाहते हैं। उनका उनका लॉजिक बहुत सिंपल है। जिनको भी वो हिंदुत्व, हिंदू की परिभाषा देते हैं, यदि वो किसी तरह से सबको अपने साथ ले लिए तो उनकी मेजॉरिटी पक्की हो गई, मेजॉरिटी पक्की हो गई तो उनकी सत्ता पक्की हो गई, और सत्ता पक्की हो गई तो फिर वो इस देश को जैसे चाहे परिवर्तित कर सकते हैं। ये कुल मिलाकर उनकी विचारधारा है। आरएसएस का मामला बहुत स्पष्ट है। जहां तक उनके, आ, उनके राष्ट्रवाद की बात है, मतलब उन्होंने इस देश के ऊपर उनकी जो पूरी विचारधारा है उसको लागू करने के लिए एक जबरदस्त हमला बोला हुआ है। उस हमले का एक पहला महत्वपूर्ण तत्व है, वो है जिसको आज वो राष्ट्रवाद के नाम पे उछाल रहे हैं। असल में जिसको वो राष्ट्रवाद बोल रहे हैं, सच्चाई ये है कि जैसे अभी कुछ समय पहले उन्होंने एक नारा दिया कि भारत माता की जय बोलो, ये जानबूझ के बोला क्योंकि वो जानते हैं कि मुसलमानों में एक तबका है जो ये नारा नहीं बोलता, क्योंकि उनका ये कहना है कि इस्लाम सिर्फ एक देवी या देवता को मानता है और, और किसी को हम नहीं मानते। तो वो ये बोलते हैं कि हम जय हिंद बोलने को तैयार हैं, ये नारा क्यों जबरदस्ती बुलवा रहे हो? ठीक बात है। अरे भाई, देश प्रेम क्या एक पर्टिकुलर नारे से ही साबित होगा? जय हिंद क्या बुरा है? जय हिंद वो ठाल चाल वो ताल ठोक कर बोलने को तैयार है। ऐसे भी मुसलमान हैं जिनको भारत माता की जय बोलने में दिक्कत नहीं है, जैसे जावेद अख्तर ने संसद में बार-बार बोला। लेकिन मामला क्या है, आप वो नारा बोलो या ना बोलो, यदि वो सब जय हिंद बोलने को तैयार है तो प्रॉब्लम क्या है? तो ये नारा जानबूझ के उछाला गया, जानबूझ के मुसलमानों को कॉर्नर के लिए बुलाया गया, और जैसे ही एक फंडामेंटलिस्ट के खिलाफ दूसरे फंडामेंटलिस्ट का स्टेटमेंट आ गया कि गले पे चाकू रख दोगे तो भी मैं नहीं बोलूंगा, तो बस वो उछाल दिया और पूरा जैसे लगने लगा कि हाँ मुसलमान इस देश को प्यार ही नहीं करते।
तो ये जो लोग अपने आप को ये राष्ट्रवाद का आजकल डिंडोरा पीट रहे हैं, असल में ज्यादा डिंडोरा पीटने का कारण ही ये है कि उन्होंने इस देश की आजादी की लड़ाई में कभी कुछ किया ही नहीं। और क्योंकि कुछ नहीं किया, वो जानते हैं कि ये आरोप उन पर जो ज्यादा डमडम करता है ना, समझ लीजिए कुछ गड़बड़ है। ये वही है ढोल पीटने वाले जो अंदर से खोखले। ये उनका हेडगेवार का स्टेटमेंट है। इन लोगों ने आजादी के आंदोलन के सारे आंद-, महत्वपूर्ण आंदोलनों का विरोध किया। ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पर हेडगेवार का स्टेटमेंट है, जिसमें वो यहां तक बोलता है कि नॉन कोऑपरेशन आंदोलन के नाम पर यवन, वो मुसलमानों को यवन बोलते हैं, यानी, अ, वो कहते हैं कि ये जो जहरीले सांप हैं ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के नाम पर देश में जगह-जगह दंगे फैला रहे हैं। तो इतना ही नहीं, आजादी के आंदोलन के दौरान आरएसएस एकदम भाज, ये अंग्रेजों के कानून की इज्जत की जाए, कानून के भीतर रहा जाए। लोग हेडगेवार से बात करने जाते थे कि हम आंदोलन में शामिल होना चाहते हैं, तो वो बोलते थे कि वहां क्यों जा रहे हो, आरएसएस में काम करो। जिस समय देश के लोग इकट्ठा होकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे, इनका एजेंडा था लोगों को आपस में लड़ाओ, हिंदू राष्ट्र की बात करो, लोगों को आपस में लड़ा रहे थे। उनका राष्ट्रवाद की डेफिनेशन क्या है? ऑर्गेनाइजर में देश के आजादी के पूर्व संध्या पर यह लेख छपा था। ऑर्गेनाइजर में यह स्टेटमेंट कहता है कि हमको राष्ट्रवाद के जो झूठे, अ, नोशंस हैं उसमें हमको नहीं फंसना चाहिए। हिंदुस्तान में सिर्फ हिंदू राष्ट्र बनते हैं, इस देश को हिंदुओं के नाम पर, हिंदुओं की परंपरा, संस्कृति, विचारों के नाम पर, उनके सपनों के नाम पर हमको ये देश बनाना होगा। ये ऑर्गेनाइजर में छपता है, जो आरएसएस का मुखपत्र है। ये अलग बात है कि अभी थोड़े समय पहले फिर वो बोल दिए नहीं नहीं हमारा मुखपत्र नहीं। तो ऐसे ही है ना, झूठ बोलना उनका मतलब शुरू से ही वो ऐसे ही। तो यदि हमको इस देश को जैसा उन्होंने एकदम स्पष्ट बोला है, यदि इस देश को वो एक हिंदू राष्ट्र में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए इस देश की सभ्यता को एक हिंदू सभ्यता, एक नैरो हिंदू सभ्यता में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इस देश की जो पूरी संस्कृति है उसको एक हिंदू संस्कृति तक सीमित रखना पड़ेगा और इस देश की जो मिलीजुली परंपरा है उस सबको उनको नकारना पड़ेगा। अब हिंदू की उनकी परिभाषा क्या है? हिंदू की परिभाषा शायद उन्होंने सावरकर से ली है। सावरकर कहते हैं कि हिंदू मतलब वो जिनकी पितृभूमि और पुण्यभूमि भारत है, यानी जो जिनकी पुरानी जमीन यही है। तो पुरानी जमीन जिनकी यही है, यदि वो हिंदू हुए तो ऑटोमेटिकली इस परिभाषा से, और पुराना धर्म जिनका यही है, ऑटोमेटिकली इस परिभाषा से मुसलमान और क्रिश्चियंस विदेशी हो गए। मजेदार है, बुद्ध और जैनी यहाँ के हो गए क्योंकि उनकी, उनका धर्म का उदय यहाँ हुआ है। तो ये परिभाषा जानबूझ के इस तरह की कॉइन की गई है, लेकिन इसमें अब उनकी गाड़ी फंस जाती है। उनकी गाड़ी यहाँ फंसती है कि विज्ञान ये बताता है, विज्ञान मतलब इतिहास विज्ञान ये बताता है, और अब ये इतना स्थापित हो चुका है कि उस पर बहस अजीबोगरीब है कि इस देश में मध्य एशिया से आर्य आए, ये एकदम स्थापित इतिहास है। तो ऐसे में यदि उनको अपनी हिंदू होने की परिभाषा को साबित करना है तो उनको इतिहास को तोड़ना पड़ेगा और उनको ये साबित करना पड़ेगा कि आर्य भारत के बाहर से नहीं आए, वो यहीं के थे। और यदि आर्य यहीं के थे तो इतिहास के सबूत क्या बताते हैं कि हड़प्पा सभ्यता और जो वैदिक सभ्यता है, यानी आर्य जब भारत में आए, लगभग ये माना जाता है कि 1500 के आसपास से वो लगभग हजार साल तक आते रहे। तो आर्य जब भारत में आए तो आर्यों ने यहाँ पर जो सभ्यता खड़ी की, या जिसको वैदिक सभ्यता बोलते हैं, वो उस काल में 1500 के आसपास आर्य पशुपालक लोग थे, घुमंतु लोग थे और गांव बसाकर रहते थे। उसके पहले की हड़प्पा सभ्यता उससे एकदम ही अलग है। हड़प्पा सभ्यता एक विकसित शहरी सभ्यता थी। तो अब इनको, इनकी गाड़ी यहाँ फंस जाती है कि वो सारे सबूतों का क्या किया जाए। तो इन्होंने क्या किया है कि आर्य सभ्यता को पीछे खींच दिया और बोले कि नहीं नहीं, हमारी वैदिक सभ्यता 5000 साल पुरानी है, 1500 नहीं। यानी 1500 ईसा पूर्व के बदले वो मानते हैं कि लगभग चार पांच हजार ईसा पूर्व से यहाँ की सभ्यता विकसित हुई और वही वैदिक सभ्यता है। तो ये वैदिक सभ्यता का इतिहास 4000 ईसा पूर्व तक पीछे पहुंचा देते हैं। यानी ये बोलते हैं कि हड़प्पा सभ्यता भी उसी सभ्यता का हिस्सा थी।
और ये यहां तक बोल जाते हैं कि इंसान का उदय बाहर कहीं छोड़िए, भारत में ही उदा हुआ और यहां से दुनिया भर में गए। अब इसको आगे साबित करना हो तो एक और मजेदार तथ्य, तिलक ने कहा था कि आर्कटिक से आर्य आए, तो गोलवलकर लिखते हैं कि आर्कटिक भारत में ही था और यहां से वो वहां गया और कहा था बिहार उड़ीसा के आसपास, तो पता नहीं वहां से कैसे गया, लेकिन क्या मतलब। और इसके लिए इतिहास गढ़ने को तैयार हैं। उन्होंने हड़प्पा सभ्यता की फर्जी सील्स, कंप्यूटर इमेजेस को वो गोलमाल करके फर्जी सील दिखाने की कोशिश की कि हड़प्पा सभ्यता में घोड़े थे क्योंकि आर्यों के पास घोड़े थे। तो ये सारा गोलमाल करके किसी तरह से इतिहास को पीछे ले जाकर उतना सब मूर्खताएं भर के वो कुछ करना चाहते हैं। और यदि अब उनकी परिभाषा के हिसाब से वैदिक सभ्यता उतनी पुरानी हो गई 4000 ईसा पूर्व तक, तो आगे बढ़कर वो कहते हैं कि दुनिया की हर बढ़िया चीज हम ही ने विकसित की। तो उसमें लेखनियां विकसित हुई, उस जमाने में हवाई जहाज थे, उस जमाने में कारें थी, ब्रॉन्ज 4000 ईसा पूर्व 3700 के आसपास हुआ, वगैरह वगैरह वगैरह। और उस जमाने में वैदिक मैथ्स हुआ और वैदिक, अ, अ, ये, अ, नहीं, वैदिक एस्ट्रोनॉमी हुई, वैदिक एस्ट्रोलॉजी हुई, और ये सब 4000 साल पुरानी है। मजेदार बात, वैदिक मैथ्स का, वैदिक मैथ्स 1965 में एक लिखी गई किताब है, एक भूतपूर्व शंकराचार्य कृष्णा तीर्थ जी महाराज उनकी किताब है, ये वैदिक मैथमेटिक्स का जन्म है अभी आज से 60 साल पहले। और उस किताब की फॉरवर्ड में लिखा हुआ है कि इसमें जो मैथमेटिकल प्रिंसिपल्स हैं इनका वेदों से कोई लेना देना नहीं है। और उस किताब में मैक्सिमम गणित 8वीं और 10वीं के बच्चों के लिए कुछ सिंपल ट्रिक्स हैं गणित हल करने के, उसको इन्होंने सारी गणित उससे ओरिजिनेट हुई है करके बता दिया और वो वैदिक काल से बता दिया। ऐसे तो झुट्टे हैं। और ये सब करते हुए एक तरफ जब आपको साबित करना है कि बस वैदिक ही एकमात्र परंपरा है, तो बाकी सारी परंपराओं को नेगेट करना होगा, तो वो बुद्ध और महावीर को नकारते हैं, वो भक्ति आंदोलन को नकारते हैं, वो सूफी आंदोलन को नकारते हैं। यानी इस देश में या फिर द्रविड़ों ने जो कंट्रीब्यूशन किया, जो आदिवासियों का योगदान है, यानी इस देश की जो पूरी मिलीजुली संस्कृति का पूरा जो योगदान है, वो सबको नकार कर उनको सिर्फ एक नैरो हिंदू परिभाषा वही भाती है और बाकी सबको नकारना होता है। अब इसकी ट्रेजेडी ये है कि इस देश में बहुत कुछ बेहतरीन है। जब हम ये फर्जी बोलते हैं कि ये फर्जी जो आप बोल रहे हो, अब हवाई जहाज उस जमाने में नहीं थे तो आप बोलोगे आपने हमारी संस्कृति को डाउन कर दिया। अरे हमने बहुत कुछ दिया है दुनिया को, लेकिन असली में इतना कुछ दिया है कि झूठ बोलने की क्या जरूरत है ना। तो मैं वो गिनाता नहीं, काफी लंबी सूची है कि हमने क्या क्या दिया। और वैसे हमने दिया कि तुमने दिया, वो श्रद्धा ने रिपोर्ट में देखा ना कि सारा इंसान तो अफ्रीका से आया, तो ये हमारा तुम्हारा भी कोई बहस है क्या? बच्चों वाली बहस। अब एक तथ्य पर चलें कि ये हिंदू शब्द जो वो सो कॉल्ड हिंदू है ना, उनका वो कहां से आया मालूम है? कहां से आया उसका ओरिजिन? हिंदू शब्द असल में फारसी भाषा का शब्द है। वो चूंकि सिंधु नदी के पूर्व में जो लोग रहते थे उसके लिए, सिंधु नदी के लिए और सिंधु नदी के पूर्व में रहने वाले लोगों के लिए वो हिंदू शब्द इस्तेमाल करते थे। वो उनकी भाषा में वो स नहीं बोल सकते तो वो ह बोलते थे, तो वो हिंदू शब्द का ओरिजिन है। हिंदुस्तान ये फारसी शब्द है। इसका पहला उल्लेख ससनिद एम्पायर, जो मध्य पूर्व का एक बड़ा साम्राज्य था, उसकी शिलालेखों में मिलता है। स्थान शब्द संस्कृत में उसको बोलते हैं कोई जगह, फारसी में स्थान का मतलब है इलाका, क्षेत्र। तो हिंदुस्तान जैसे अफगानिस्तान, गुर्जिस्तान, वैसे वो हिंदुस्तान बोलते थे, यानी सिंधु नदी के इस पार रहने वाले क्षेत्र को वो हिंदुस्तान बोलते थे। संस्कृत में ये शब्द पहली बार इरफान हबीब लिखते हैं कि 1400 में इसका जिक्र मिलता है, 1400 एडी में, बीसी नहीं। और वो विजयनगर साम्राज्य की शिलालेखों में मिलता है, जहां का जहां का जो आ, वो राजा था वो अपने आप को बोलता था हिंदू राव सुल्तान, यानी हिंदू लोगों का सुल्तान। और उसमें हिंदू का मतलब कोई धर्म से नहीं था, उस इलाके के लोगों से था। तो हिंदू शब्द यानी जो लोग इन लोगों को विदेशी बोलते हैं, मुसलमानों को, उन्हीं वही तथाकथित विदेशियों की भाषा का शब्द है भाई, ऐसा है उसका इतिहास। अब फासीवाद का एक महत्वपूर्ण लक्षण यह है कि उनको एक दुश्मन का निर्माण करना पड़ता है। हिटलर ने यही काम किया था। जर्मनों को इकट्ठा करना है तो एक दुश्मन यानी ज्यूस के नाम पे इकट्ठा करो। तो इनको यदि हिंदुओं को इकट्ठा करना है तो उनको एक बताना पड़ेगा कि वो खतरा है तुम्हारे लिए, और ऐसे में उनको मुसलमानों को अपना दुश्मन साबित करना पड़ेगा। और ये साबित करना है तो फिर पूरा इतिहास आपको साबित करना पड़ेगा कि ये मुसलमान शुरू से ही हमारे दुश्मन थे। और इसको साबित करने के लिए उन्होंने इतिहास को तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया है। वो आरएसएस के इतिहासकार मध्ययुगीन भारत, दिल्ली सल्तनत, मुगल एम्पायर, इसके बारे में इतना जहर घोलते हैं कि मुसलमान जो हैं उन्होंने भयंकर अत्याचार किए, महिलाओं के साथ बुरा व्यवहार किया, उन्होंने कत्लेआम किए, उन्होंने न जाने कितने मंदिर तोड़े, फोर्सेबल कन्वर्जन्स किए, जबरदस्ती लोगों को कन्वर्ट किया। ये आरोप इतने ज्यादा लगाते हैं, आपको आश्चर्य होगा। बहुत सारे सेक्युलर लोग जो आरएसएस को उतना ठीक नहीं मानते, लेकिन वो भी ये अपने आप को, हिंदुओं की मैं बात कर रहा हूं, वो भी ये इनमें से कई चीजों को स्वीकारते हैं। इतना भयंकर प्रचार है। लेकिन मजेदार बात यह है कि ये आरएसएस का लिखा हुआ इतिहास नहीं है। ये जेम्स मिल नाम का एक अंग्रेज इतिहासकार था जिसने 1825-30 के आसपास जो किताब लिखी अपनी भारत के इतिहास के ऊपर, उसने इतिहास का ये पीरियडाइजेशन किया जिसमें उसने उसने कहा कि पहले एक हिंदू पीरियड था, फिर एक मुस्लिम पीरियड था और उसके बाद एक ब्रिटिश पीरियड है। मजेदार बात है, क्रिश्चियन पीरियड नहीं बोलता, ब्रिटिश पीरियड है। और वो कहता है कि मुस्लिम पीरियड में मुसलमानों ने, राजाओं ने हिंदुओं पर खूब अत्याचार किए और इसीलिए वो अंग्रेजी अंग्रेजी राज्य को, अंग्रेजी हुकूमत को जस्टिफाई करता है कि हम तुम्हारी मुक्ति कराने आए हैं इन अत्याचारियों से। तो क्या राष्ट्रवाद है आरएसएस का? नहीं। किससे बोरो किया? उन लोगों ने जिनको, जिन्होंने इस देश को वाकई गुलाम बनाया, जिन्होंने इस देश को बांटा, जिन्होंने इस देश में लोगों के बीच में लड़ाइयां लगवाई आजादी के आंदोलन को कमजोर करने के लिए, और उसके लिए जिन्होंने इतिहास रचा, आरएसएस उनके इतिहास को बोरो करके और अपने राष्ट्रवाद को आगे बढ़ाता है। ये उनका असली चेहरा है। तो जो असली में लुटेरे थे अंग्रेज, उनका इतिहास ये बोरो करते हैं और उससे हम लोगों को आपस में लड़ाने की कोशिश करते हैं।
बहुत संक्षिप्त में असलियत पे जाएं तो मुसलमानों के आने पर और अंग्रेजों के आने में एक बुनियादी फर्क है। मुसलमान राजा यहाँ रहने आए थे, मुसलमान लोग यहाँ पर रहने आए थे, वो यहाँ के समाज में मिले जुले, उन्होंने इस समाज के विकास में योगदान दिया और उस योगदान के चलते सच्चाई ये है, आज इतिहासकार इस बात को मानते हैं कि 1700 या 1800 तक दुनिया की 60% मैन्युफैक्चरिंग भारत और चीन में होती थी। तो पूरा मुगल पीरियड में देश आगे बढ़ रहा था, पीछे नहीं जा रहा था, वो आगे बढ़ रहा था। और दूसरी तरफ अंग्रेजों ने इस देश को लूटा और तबाह किया और वो सारा विकास पूरा कुचल दिया और इस देश को विकलांग बना दिया। तो जो मुस्लिम पीरियड है सो कॉल्ड, उसको मुस्लिम पीरियड कहना, मैं मुस्लिम विद कोट्स बोल रहा हूं, वो काल कोई जुल्मों का काल नहीं था, ये समाज विकसित हो रहा था। 1800 में नेपोलियन की जो वाटरलू की लड़ाई थी, उसमें इंग्लैंड की तरफ से जो लॉर्ड वेलिंगटन लड़ने गए थे, उनके जहाज भारत से बन के गए थे। युद्धपोत 1800 में भारत से बन के गए थे। इतना विकसित था ये देश, जिनको यानी 1800 में दुनिया में जो विकसित, मतलब भारत और चीन की स्थिति थी, वो 1950 में अमेरिका और इंग्लैंड की स्थिति थी। इतना फर्क पड़ा था। तो वो विदेशी कैसे, वो, वो एक विदेशी काल कैसा, ये देश उस समय विकसित हो रहा था। तो खैर, इस भयंकर प्रचार के चलते, हाँ एक और मुद्दा बोल दे, तो देश का जब हम विकास बोलते हैं तो देश धीरे-धीरे विकसित होता है। एक पूरा इलाका धीरे-धीरे एक देश की पहचान बनने में समय लगता है। वैदिक काल में जो साहित्य रचा गया है, उन लोगों के साहित्य में सिर्फ उसे, वो इलाके की जानकारी भी नहीं मिलती, और वो पूरी जो उनकी सभ्यता थी ऋग्वैदिक काल, ये माना जाता है कि वो पंजाब का इलाका जो था, पंजाब, राजस्थान और वो इलाके में वो सभ्यता केंद्रित थी। तो और उनको उस इलाके का भी ज्ञान नहीं था। पहली बार इस देश में इस देश की जानकारी, आज हम जिसको देश बोलते हैं, इसकी पहली जानकारी, इसकी कॉन्शियसनेस सम्राट अशोक के शिलालेखों में मिलती है, जो कंदहार से लेकर और कर्नाटक और आंध्र तक फैले हुए थे, क्योंकि ये पूरा उन्होंने एकजुट किया था, उनके साम्राज्य का हिस्सा था। तो देश की कॉन्शियसनेस धीरे-धीरे विकसित होती है ना।
अपने आप कहां से आ जाएगी? उसको विकसित होने में समय लगता है। ताराचंद इस देश के जो बहुत जाने माने इतिहासकार हैं, डॉक्टर ताराचंद, वो ये कहते हैं कि मुगल एम्पायर ने नींव रखी पूरे देश की कॉन्शियसनेस बिल्ड होने की। डॉक्टर ताराचंद बोलते हैं, जिन पर कोई भी लेफ्ट होने का आरोप लगा ही नहीं सकता, एकदम नेशनलिस्ट हिस्टोरियन थे। तो खैर, इतना झूठा प्रचार करके, इतना जहर हमारे दिमाग में भर के वो हम लोगों को आपस में बांट रहे हैं। और ये बांट कर उन्होंने इस देश के मुसलमानों के ऊपर इतना एक भयंकर हमला बोला हुआ है, उनके तरह तरह के जो नेतागण हैं हरामजादे शब्द इस्तेमाल करते हैं, उन पर जहर उगलते हैं, बोलते हैं कि मस्जिदों में वो सुअरों का डेन है, ऐसे ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं, शर्म आती है बोलने में। लव जिहाद और घर वापसी जैसे अभियान चला रखे हैं, जिसके बारे में अभी कर्नाटक की कॉमरेड ने जिक्र किया। उन्होंने एक सबक निकाला है कि अब बड़े दंगे नहीं होंगे, बहुत बदनामी होती है, दुनिया भर में थू-थू होती है, छोटे छोटे दंगे कराए जाएं और मुसलमानों की संपत्ति नष्ट की जाए, ज्यादा हत्याएं न की जाए, बहुत हल्ला मचता है, लेकिन संपत्ति जला दो, बात एक ही है ना, आदमी की कमर तोड़ दो और ऐसे में कमर तोड़कर उनको उनकी जगह दिखा दो कि तुम यहां पर हमारी सुपीरियॉरिटी में दोयम दर्जे के नागरिक बन के रहो। ये स्ट्रेटजी है। सच्चाई ये है कि आरएसएस हमारे देश के संविधान के फंडामेंटल पिलर्स को नहीं मानता, बुनियादी स्तंभों को नहीं मानता। एक स्तंभ सेक्युलरिज्म है, जिसका बुनियादी तत्व यह है कि हर व्यक्ति को उसका धर्म मानने की आजादी है और सारे धर्मों के लोगों को इस देश में बराबरी की इज्जत मिलेगी। और मैं ये बार बार जोर टेकर, मैं ये इसलिए बोल रहा हूं, हमारे ऊपर भी हिंदू होने का लेबल लगता है ना, क्या करें, आजकल हर व्यक्ति पर लेबल लग गया है, तुम हिंदू तुम मुसलमान। तो lokayat को लोग बोलते हैं हिंदू संगठन, क्योंकि अधिकांश हिंदू हैं, ट्रेजेडी है। तो हमारा ये कहना है कि ये मुसलमानों को नहीं, हिंदुओं को साबित करना है कि वो संविधान को मानते हैं कि नहीं, क्योंकि मेजॉरिटी कम्युनिटी ने वायदा किया था कि ये देश सेक्युलर होगा और माइनॉरिटीज को आश्वासन दिया था कि तुम इस देश में हमारे साथ बराबरी के आधार पर रहोगे, भले ही हम मेजॉरिटी में हो। तो मुसलमानों को देशभक्ति नहीं साबित करनी है, हिंदुओं को साबित करना है कि वो संविधान को मानते हैं कि नहीं।
वो संविधान को कैसे मानते हैं, ये कोट देखिए। ऑर्गेनाइजर में ये कोट आया था जब संविधान सभा संविधान को स्वीकृत कर रही थी, संविधान दिवस जिस दिन मनाया जाता है नवंबर 26 1949, उस दिन ऑर्गेनाइजर में ये लेख छपता है जिसमें वो कहते हैं कि भारत का जो नया संविधान है उसमें कोई चीज भारतीय नहीं है, क्योंकि उसमें उन्होंने मनु से कुछ बोरो ही नहीं किया है। उसके बाद 25 जनवरी 1950 को, जिस दिन अगले दिन भारत रिपब्लिक घोषित हुआ, उस दिन ऑर्गेनाइजर एक लेख कैरी करता है, उसका शीर्षक है Manu rules our hearts, Manu हमारे हृदय पर राज करता है। तो ये आरएसएस जो मनुस्मृ-, जो संविधान के बदले मनुस्मृति चाहते थे, अब आज जब वो सत्ता में और वो कोशिश कर रहे हैं कि सारे लोगों को साथ में लिया जाए, यानी वो जानते हैं कि हिंदू मेजॉरिटी तभी बन सकती है जब आप दलितों को अपने शामिल कर लोगे, दलित अपने आप को आरएसएस की लीडरशिप स्वीकार लेंगे। ऐसे में वो अंबेडकर को साबित करना चाह रहे हैं कि अंबेडकर तो आरएसएस की विचारधारा से मिलते जुलते थे। अभी अंबेडकर जय-, वो जयंती पर आपने देखा होगा ना, वो बड़े-बड़े बैनर लगे थे आरएसएस वालों के अंबेडकर को अपना साबित करते हुए। सच्चाई क्या है? अंबेडकर ये बोलते हैं कि Hinduism is a menace to liberty, equality and fraternity, यानी हिंदुइज्म बराबरी के लिए, भाईचारे के लिए, लिबर्टी के लिए एक खत-, एक खतरा है और इसीलिए हिंदू राज को रोका जाना चाहिए। अंबेडकर का और आरएसएस का कोई साम्य नहीं। अंबेडकर जाति समाप्ति की बात करते थे, उनकी किताब है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। आरएसएस एक संगठन बनाई हुई है, उसका नाम है सामाजिक समरसता मंच। वो समरसता की बात करते हैं, जाति समाप्ति की बात नहीं करते। वो कहते हैं कि अलग-अलग जातियों को मिलजुल के रहना चाहिए, लेकिन अपनी-अपनी जात में रहना चाहिए। तो कोई साम्य है ही नहीं ना। और इसीलिए अब जब जैसे गुजरात में वो सारे दलित बगावत पर हैं तो आरएसएस परेशान कि हमारा पूरा गुजरात मॉडल जो हम डंडोरा पीट रहे थे कि सारे लोगों को साथ में लिए हैं, खतरे में पड़ने लगा है। तो दोस्तों, आरएसएस जो इस देश में बढ़ रही है, इस देश में जो फासीवाद का खतरा मंडरा रहा है, असल में ये खतरा सिर्फ भारत में नहीं है, ये पूरी दुनिया के पैमाने पर मंडरा रहा है। और दुनिया भर में फासीवादी ताकतें मजबूत होती चली जा रही हैं। बहुत संक्षिप्त में उसका भी एक हवाला लें।
जिसका क्लासिक उदाहरण डोनाल्ड ट्रंप है। ट्रंप जो अमेरिका का राष्ट्रपति चुनाव का कैंडिडेट बन चुका है रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से, उसने मुसलमानों के बारे में भयंकर कमेंट्स किए हैं। उसने डिमांड किया है कि यूएस में मुसलमानों के आने पर रोक लगाई जाए। उसने डिमांड किया है कि यहाँ के मॉस्क, मॉस्क जो है, मस्जिद जो है, उनको बंद कर दिया जाए। उसने डिमांड किया है कि जैसे यहूदियों के कार्ड्स होते थे हिटलर के ज़माने में, वैसे अमेरिका में जो वहाँ के मुस्लिम्स रहते हैं, अमेरिकन मुस्लिम्स, वो कार्ड कैरी करें साबित करने के लिए कि उनकी आइडेंटिटी है, और पुलिस उन पर न-, निगरानी रखे। ये सारे उसके स्टेटमेंट्स हैं। वो महिलाओं के बारे में शब्द इस्तेमाल करता है कि वो सुअर है, जानवर है, ये शब्द इस्तेमाल किया है। उसने महिलाओं के शरीर पर एकदम भद्दे कमेंट्स किए। सारे माइग्रेंट्स को अमेरिका से बाहर भेजने की भाषा इस्तेमाल करता है। ऐसा व्यक्ति वहां का राष्ट्रपति का कैंडिडेट बन गया है। तो ऐसा व्यक्ति कैंडिडेट बना मतलब उतना समर्थन समाज में मिल रहा है ना, यानी फांसीवादी ताकतें वहां मजबूत हो रही हैं। लोगों के बीच में जो वो जहर घोल रहे हैं उसका उनको थोड़ा प्रतिसाद मिल रहा है और लोगों ने उनका साथ दिया, नहीं तो ट्रंप कहां से जीतता। और ये सिर्फ वहां की बात नहीं है, यूरोप के बहुत सारे देशों में फांसीवादी ताकतें मजबूत हो रही हैं और यूरोप में बहुत सारे देशों में वहां की फांसीवादी पार्टियां अब तीसरे नंबर पर आ गई हैं पार्लियामेंट में। अब अगला सवाल कि दुनिया भर में ये फांसीवाद क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि वहां से हमको एक और सपोर्ट मिल जाएगा कि भारत में फांसीवाद क्यों बढ़ रहा है। दुनिया भर में फांसीवाद इसलिए बढ़ रहा है, उसकी जड़ है भांडवलशाही में। असल में भांडवलशाही और डेमोक्रेसी में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि भांडवलशाही अमीरी गरीबी पैदा करती है, समाज में गरीबी बढ़ती चली जाती है, और डेमोक्रेसी इस बात पर निहित है, बराबरी की बात करती है ना डेमोक्रेसी, तो जितनी अमीरी गरीबी बढ़ेगी उतनी डेमोक्रेसी की प्रॉब्लम हो गई। और यही कारण है कि यूरोप में जैसे जैसे भांडवलशाही आगे बढ़ी, जनता ने मांग करना शुरू किया कि सबको वोट देने का अधिकार मिले। जैसे जैसे शासकों को समझ में आया कि लोगों के दिमाग पर हम मीडिया के जरिए नियंत्रण कर सकते हैं, शिक्षा व्यवस्था के जरिए नियंत्रण कर सकते हैं, लोगों को अपने पीछे दे सकते हैं, यानी वोट का अधिकार तुमको मिले लेकिन तुम वही सोचो जो मैं चाहता हूं कि तुम सोचो। जब ये उनको कॉन्फिडेंस आने लगा तो धीरे-धीरे उन्होंने वोट का अधिकार दिया, शुरू में नहीं दिया। यानी capitalism is equal to democracy, one is to one relationship नहीं है।
और आज जब दुनिया के पैमाने पर कैपिटलिज्म कन्वर्ट हो गया है मोनोपोली कैपिटलिज्म में, यानी बड़ी बड़ी कंपनियाँ अब उन देशों पर राज करती हैं और उसके चलते वहाँ पर गरीबी अमीरी की खाई और बढ़ गई है तो ऐसे में डेमोक्रेसी को चला, बनाए रखना और खतरनाक बन गया है और इसीलिए वहाँ पर डेमोक्रेसी पर और हमला बोला जा रहा है। कुछ आंकड़े देते हैं। ये विकसित राष्ट्रों के ग्रोथ रेट है। अमेरिका और यूरोप के देश 2000, अब मैं पूरा इतिहास जाने का टाइम नहीं है, 2007 से 9 के बीच में जो ग्रेट क्रैश हुआ, जो पूरी अर्थव्यवस्थाएँ वहाँ पर कोलैप्स कर गई, उसके बाद से असल में वो अर्थव्यवस्थाएँ कभी वहाँ पे मंदी से निकली ही नहीं है। अमेरिका की ग्रोथ रेट थ्री परसेंट से लगातार कम रही है। यूरोपियन यूनियन तो उस मंदी के बाद दोबारा मंदी में चला गया 2011-12 में, और उसके बाद उसका ग्रोथ रेट टू परसेंट से कम रहा है। अमेरिका का भी अब टू परसेंट पे आ गया है, और जापान का ग्रोथ रेट तो माइनस में भी कई बार रहा है। ये उनकी अभी चौथी मंदी आई हुई है पिछले आठ सालों में, चौथी मंदी। तो उनकी अर्थव्यवस्थाएँ भयंकर रूप से संकटग्रस्त हैं, इतना कि उनके बुद्धिजीवी बार बार स्टेटमेंट दे रहे हैं। वॉल स्ट्रीट कहता है कि अर्थशास्त्रियों को समझ में नहीं आ रहा कि हमारी अर्थव्यवस्था क्यों संकटग्रस्त हो गई है। फॉरेन अफेयर्स, जो वहाँ की एकदम जानी मानी पत्रिका है, व्यवस्था की पत्रिका है, उसमें अमेरिका के टॉप इस्टेब्लिशमेंट के व्यवस्था के बुद्धिजीवी लिखते हैं, वो कहता है कि ग्रोथ इतनी ठहर गई है कि दुनिया में किसी को समझ में नहीं आ रहा कि इसे आगे कैसे ले जाए। लॉरेंस समर्स का स्टेटमेंट है, वो वही भाषा इस्तेमाल कर रहा है कि एक स्थायी मंदी आ गई है। तो अपना रघुरामन राजन भारत में चाहे जो भी भाषण दे, लंदन में जाकर बोलता है कि दुनिया की अर्थव्यवस्था 1930 की जो महामंदी थी उस परिस्थिति में फंसती चली जा रही है। तो उनकी अर्थव्यवस्थाएँ भयंकर रूप से संकटग्रस्त हैं और उसके चलते मैं आंकड़े सिर्फ बेकारी के अमेरिका के देता हूँ। अमेरिका में अब अंदाज ये है कि लगभग सारी नौकरियों में से लगभग 20% नौकरियाँ पार्ट टाइम हो गई हैं। वहाँ पर एक बड़ी संख्या है जो नौकरियाँ ढूंढना बंद कर दी है, एक बड़ी संख्या है जो बेरोजगार है। तो अब ये आंकड़ा देखिए, आश्चर्यजनक है। बेकार लोग, पार्ट टाइम लोग जो फुल टाइम नौकरी चाहते हैं लेकिन मिल नहीं रहे, और वो लोग जिन्होंने निराशा में नौकरी ढूंढना बंद कर दिया है, वो मिलाकर, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, ऑफिशियल सोर्सेज का आंकड़ा है, पूरी वहाँ की जो लोग काम करते हैं, लेबर फोर्स जिसको बोलते हैं, उसमें से एक तिहाई लोग हैं, 52 मिलियन पीपल। ये उनकी अर्थव्यवस्था की असलियत है।
और इसका फायदा उठाकर पूंजीपति वहां के कामगारों की तनख्वाह और कम कर रहे हैं, क्योंकि बेकार बहुत हैं, तुम काम नहीं करोगे तो उसको ले लेंगे। पार्ट टाइम में आपको मालूम ही है, जो सबसे कम काम करने को तैयार होता है उसको रखते हैं। और इसके चलते वहां पर कामगारों की असली तनख्वाह महंगाई शामिल कर ली जाए तो पिछले 40 सालों में गिरी है, बढ़ी नहीं है, नेट वेज। और तनख्वाहें अब इतनी कम हो गई हैं कि सरकार जो लोगों को सुविधाएं देती है, बहुत गरीब लोगों को, वो सुविधाएं देना बंद कर दे तो लोग भूख से मरने लगेंगे। ये हालत पहुंच चुकी है। और इसके चलते ऑफिशियल जो उनकी गरीबी रेखा है, 15% आबादी उसके नीचे है, और गरीबी लाइन को डबल कर दिया जाए तो एक तिहाई आबादी उसके नीचे है। और उसके चलते सिर्फ वहां के जो अब्जाधीश हैं, 400 अब्जाधीश, वो देश की 50% गरीब लोगों की संपत्ति से ज्यादा संपत्ति सिर्फ 400 लोगों के पास है। टॉप 1% लोगों के पास बॉटम नीचे के 80% लोगों से 4 गुनी संपत्ति ऊपर के 1% लोगों के पास है। ये वहां की असलियत है। ये मेरे आंकड़े नहीं है, ऑफिशियल आंकड़े। फांसीवाद की हमारी किताब जब छपेगी उसमें सबके रेफरेंस आपको मिल जाए। तो अब दोनों को जोड़ लीजिए। जब इतनी गरीबी अमीरी बढ़ रही है और आप उस गरीबी का फायदा उठाकर गरीबों को और गरीब बना रहे हो, तो आपको उनका गुस्सा डाइवर्ट करना पड़ेगा ना। आपको बोलना पड़ेगा कि वो दूसरा दुश्मन है, आपको एक दूसरा पैदा करना पड़ेगा। और वो दूसरा मतलब अमेरिका में माइग्रेंट्स और मुस्लिम्स, भारत में भी वही हो रहा है। तो ये फांसीवाद की जड़ है, इसको समझना जरूरी है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि भांडवलशाही ठीक है, फांसीवाद खत्म हो जाना चाहिए। अरे भाई, फांसीवाद भांडवलशाही का ही एक विकृत रूप है, उसी का जुड़वा भाई मान लीजिए। भांडवलशाही संकट में पड़ती है तो फांसीवाद उस संकट से उनको निकालने के लिए, संकट खत्म नहीं होता लेकिन संकट को डाइवर्ट करने का, संकट को एक अंधेरी गली में मोड़ देने का तरीका है। भारत के संकट की बात करें, ये जो बोलते हैं कि भारत दुनिया की सबसे तेज विकसित होने वाली सभ्यताओं में से है, ये झूठ बोलते हैं।
झूठ बोलते हैं। उसका एक क्लासिक उदाहरण ये कि अभी इन्होंने क्लेम किया कि पिछले साल हमारी अर्थव्यवस्था 7.6 परसेंट पे ग्रो की और उसके लिए इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ग्रोथ रेट 9.5 परसेंट माना, जबकि सरकार का दूसरा आंकड़ा औद्योगिक उत्पादन का, उसको आईआईपी बोलते हैं, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, वो कहता है कि सिर्फ 2.5 परसेंट ग्रोथ रेट है। तो ढाई प्रतिशत को यदि आप साढ़े नौ प्रतिशत मानोगे तो ग्रोथ रेट ज्यादा ही दिखेगा ना। तो इस तरह के आंकड़ों का गोलमाल करके वो भारत को इतनी विकसित, अब उतना मेरे पास टाइम नहीं है कि उनके सारे आंकड़ों जो आज बता रहे हैं विकास के आंकड़े, उसका पूरा फ्रॉड आपके सामने उजागर करूं। हमारी बजट की इस साल की पुस्तिका में उसके थोड़ा ज़्यादा विस्तार से वर्णन है, आप उसको पढ़ सकते हैं। तो भाजपा पे आए, भाजपा के पीछे इस देश के कॉरपोरेट्स हैं, वो जीते हैं चुनाव। यूपीए, पहले वो यूपीए का समर्थन करते थे, फिर यूपीए जब देश को ज्यादा तेजी से विकसित करने में असमर्थ रही, विकसित मतलब पूंजीपतियों के लिए, और वो तरह तरह के घोटालों में फंस गए, भयंकर बदनाम हो गए, तो वाइब्रेंट गुजरात नाम के जो समिट्स मोदी लेता था गुजरात में जब वो मुख्यमंत्री था, वहां पर 2009 से अलग-अलग पूंजीपति जाकर मोदी का समर्थन करने लगे। मोदी ने अपने आप को बहुत काबिल साबित किया था गुजरात में कि वो पूंजीपतियों के लिए कितनी बढ़िया तरीके से सरकार चला सकता है। उसका एक क्लासिक उदाहरण नैनो कार है, जिसके बारे में टाटा बोलता है कि दूसरे राज्यों में हमको तीन तीन चार चार छह छह महीने लग जाते हैं परमिशन देने के, मोदी ने हमको दो दिन में परमिशन दिलवा दी, और परमिशन ही नहीं दिलवा दी, नैनो कार को तैंतीस हजार कोटी की सब्सिडी दिलवा दी। इतनी, हाँ मैं झूठ नहीं बोल रहा, आंकड़ा बाहर है पुस्तिकाओं में। बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियों को एक रुपए स्क्वायर मीटर पर जमीनें दी। तो मोदी जिसने अपने आप को साबित किया और कोई घोटाले में नहीं फंसा, इतना काफ, इतना काबिल आदमी कि घोटाला कर भी दो आरोप भी ना लगे, तो इतना काबिल आदमी ये आदर्श प्रधानमंत्री हो सकता है, ये कहकर सारे पूंजीपतियों ने उसका समर्थन करना शुरू किया। अनिल अंबानी ने तो, ने तो उसके लिए इस्तेमाल, शब्द इस्तेमाल किया, मोदी है किंग ऑफ किंग्स, और सारे पूंजीपतियों का महफिल थी, सबने खड़े होकर तालियां पीटी। वही सारे पूंजीपतियों ने मोदी का जम के समर्थन किया।
भरपूर पैसा डाला उसके चुनाव प्रचार में। कुछ आंकड़े तो ये हैं कि मोदी ने चुनाव में उतने पैसे खर्च किए जितना का अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में खर्च होता है। अरबों डॉलर वहां पे खर्च होता है, छह बिलियन डॉलर अमेरिका में खर्च होते हैं राष्ट्रपति चुनाव में। तो उतने पैसे खर्च करके कॉरपोरेट हाउसेज ने अपना आदमी गद्दी पर बिठाया। तो मोदी जीता मतलब कॉरपोरेट हाउसेज जीते, ये उनका आदमी। और जब से वो सत्ता में आया है तब से पूंजीपतियों की चांदी हो गई, चांदी करने की उसने पूरी कोशिश की है, पूरी नीतियां धड़ाधड़ उनके फायदे में चलाई हैं। उसके मैं कुछ संक्षेप में उदाहरण दूं। ये उनके आर्थिक आंकड़े का जो मैंने बताया वो झूठ बोल रहे हैं। वो देखिए इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट का वो चार्ट है, वो कैसे गिरता चले जा रहा है और उसके चलते इंडस्ट्रियल उत्पादन, औद्योगिक उत्पादन की दर गिरेगी और देश का उत्पादन, देश का विकास दर बढ़ते चले जाएगा। ये कैसे संभव है ना? असलियत क्या है? असलियत ये है कि संकट गहराता चले जा रहा है। मोदी के लाख कोशिशों के बावजूद औद्योगिक उत्पादन का दर आपने देखा पिछले वाली चार्ट में वो गिरता चले जा रहा है। बाकी आंकड़े मैं अभी नहीं दे रहा, कुछ और आंकड़ों पर चलें। उसके देश के सामने सबसे बड़ा संकट यह है कि विदेशी कर्जा बढ़ता चले जा रहा है और इसीलिए आपको इसके आंकड़े कोई अखबार में नहीं मिलते, ये हाईलाइट ही नहीं करते। दुनिया के सबसे कर्जदार देशों में से हो गया है, 485 बिलियन डॉलर्स का कर्जा हो चुका है और ये कर्जा रुपए में नहीं चुकाया जा सकता, डॉलर का कर्जा है, डॉलर चाहिए और डॉलर इस देश के पास नहीं है। इस देश का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो 300 बिलियन डॉलर है और वो जुए में आए हुआ है पैसा है, हमारा पैसा नहीं है। जिस दिन विदेशी कंपनियां चाहेंगी वो 300 बिलियन डॉलर वापस ले जाएंगी और हमारे पास विदेशी कर्जे का हफ्ता चुकाने का पैसा नहीं रहेगा। हम उसी हालत में हैं जिस हालत में कि देश ने globalisation शुरू किया था 91 में, बल्कि उससे बुरी हालत में है। और इसीलिए क्योंकि इतना विदेशी कर्जा है और विदेशी कर्जे को चुकाने का एक तरीका है कि विदेशी कंपनियों को भारत में बुलाओ, क्योंकि जब विदेशी कंपनी आती है तो वो डॉलर लेकर आती है और उस डॉलर से भारत सरकार कर्जे चुका सकती है। तो इसीलिए मेक इन इंडिया का नारा दिया है। यानी विदेशी मेक इन इंडिया का मतलब यह नहीं कि भारतीय कंपनियां भारत में बनाएं। <laughs> विदेशी मेक इन इंडिया का मतलब है विदेशी कंपनियों को बोला जा रहा है कि भाई हमारे देश में आकर बनाओ। और इसीलिए भारत सरकार अलग अलग क्षेत्रों में सारे पूंजी विदेशी पूंजीपतियों पर जो रोक लगी हुई थी, सारे क्षेत्रों को खुला कर रही है। और अब मोदी सरकार बोलती है कि भारत दुनिया की सबसे खुली अर्थव्यवस्था हो गया है। मुसीबत क्या है, ये चार्ट समझा देता है। देखिए, विदेशी कंपनी जब भारत में आती है तो वो नफा ले जाएगी और नफा वो डॉलर में ले जाएगी। तो मान लीजिए पहले साल वो हजार डॉलर लेकर आए और हर साल 200 डॉलर नफे के रूप में वापस ले जा रहे हैं, तो पहले साल में 800 बचे, समझ गए ना? हजार लेकर आए, 200 नफे में 20%, मान लीजिए 20% प्रॉफिट रेट है, तो पहले साल में 200 बाहर ले गए, दूसरे साल में भी 200 ले गए, पांच साल में सारे हजार गए, तो 3 4 5 यानी कितना बचा? शून्य। लेकिन कंपनी तो है ना विदेशी कंपनी, और वो छठे साल भी 200 डॉलर ले, ले जाना चाहेगी, तो वो पैसे कहां से आएंगे? तो ऐसे में छठे साल में आपको दूसरी विदेशी कंपनी को बुलाना पड़ता है। अब वो कंपनी भी 200 डॉलर ले जाएगी और पहले वाली कंपनी भी 200 डॉलर ले जाएगी, यानी हर साल 400 डॉलर जाएंगे। देखिए वो छठे साल का रो, तो पहले साल में 400 गए, कितने बचे? 600। और डेढ़ साल में ये 600 भी चले गए, तो यानी दो कंपनी आने के बाद साढ़े सात साल में 2000 डॉलर विदेश में चले गए। अब क्या करेंगे? अब 400 डॉलर बाहर जाने हैं ना, उसके लिए तीसरी कंपनी बुलाएंगे। तीसरी कंपनी आएगी साढ़े सात साल के बाद, तो अब हर साल 200, 200, 200 यानी 600 डॉलर जाएगा। तो दो साल के अंदर तीसरी कंपनी के भी पैसे खत्म हो गए, तो फिर चौथी को बुलाओ। तो ये चक्र है, दुष्चक्र है। आपको और तेजी से और तेजी से विदेशी कंपनियों को भारत में बुलाना होगा। ये असली मामला है एफडीआई का, जो कोई आपको नहीं बताता। वो विकास नहीं कर रहे हैं, देश को गुलामी की जंजीरों में जकड़ रहे हैं। मारुति सुजुकी का उदाहरण है कि वो नफा कितने रेट पे ले जा रहे हैं। पांच साल के अंदर मारुति सुजुकी देश से जो नफा ले जाती है, ये करोड़ का आंकड़ा है, इसको डॉलर में कन्वर्ट करके देखिए, क्योंकि वो डॉलर में नफा ले जाते हैं। उनका रॉयल्टी पेमेंट है, सिर्फ प्रॉफिट नहीं है, रॉयल्टी पांच गुना बढ़ गया है, सालाना आंकड़ा है। तो अब जरा ये मेक इन इंडिया जिसको हम विदेशों से बुला रहे हैं, जरा उसको समझने की कोशिश करें कि ये क्या मामला है। एफडीआई क्या चीज होती है? एफडीआई कुछ नहीं है, विदेशी पूंजी। विदेशी पूंजी मतलब सूडान और नाइजीरिया की पूंजी नहीं, अमेरिका, यूरोप, जापान की पूंजी, उन्हीं के पास पैसा है। तो वो जब भारत में आते हैं तो वो भारत में नहीं, दुनिया भर में जा रहे हैं और दुनिया भर में वो पैसा ले जा रहे हैं। असलियत ये है कि जब से दुनिया में globalisation शुरू हुआ है, यूरोप और अमेरिका की कंपनियाँ उन्होंने बाह मरोड़ कर, अब उतना मैं इतिहास में नहीं जा सकता, उन्होंने तीसरी दुनिया के देशों को मजबूर किया है, भारत जैसे गरीब देशों को मजबूर किया है कि आप अपने देश के दरवाजे हमारे लिए खोलिए। तो उनकी कंपनियों की पूंजी दुनिया भर में जा रही है, निवेश कर रही है। उसके आंकड़े हैं, देखिए, 1990 में 35 बिलियन डॉलर भारत जैसे देशों में गए थे, सिर्फ 25 साल में वो आंकड़ा बढ़ के 800 बिलियन डॉलर हो गया है। इतना विदेशी पूंजी भारत जैसे देशों में जा रही है। अब किनको बुला रहे हैं? विदेशी पूंजी मतलब कंपनियों को बुला रहे हैं ना। वो कंपनियाँ इतनी बड़ी हैं कि आपकी कल्पना के बाहर। वॉलमार्ट अकेले 174 देशों की जीडीपी से ज्यादा उसकी सालाना बिक्री होती है। शेल पाकिस्तान और बांग्लादेश मिलाकर बड़ी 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 कंपनियाँ आज इतनी बड़ी हैं क्योंकि वो दुनिया भर में फैली हुई हैं, तो 5 से 10 कंपनियाँ पूरे देश का बाजार, पूरी दुनिया का बाजार हर क्षेत्र में नियंत्रित करती हैं। जैसे दुनिया की सिर्फ 5 बड़ी कार कंपनियाँ दुनिया की आधी कारें बेचती हैं, इतनी बड़ी बड़ी वो कंपनियाँ हैं। तो मल्टीनेशनल कर क्या रही हैं? वो अमेरिका में बैठकर सारे गरीब देशों में पूंजी लगा रहे हैं और अपना उत्पादन अमेरिका और यूरोप से शिफ्ट करके इन देशों में भेज रहे हैं, यहाँ के सस्ते श्रम का फायदा उठाने के लिए। और गरीब देशों में आपस में कंपटीशन लगा रखा है कि जो ज्यादा सस्ते में हमारे लिए काम करने को तैयार होगा, हम पूंजी तुम्हारे यहाँ लेकर आएँगे। इसका क्लासिक उदाहरण कौन सा है? चीन का है। तो चीन का विकास का मॉडल क्या है, उसको समझने की कोशिश करें। ये वही आंकड़ा है कि वो जो मैन्युफैक्चरिंग शिफ्ट कर रहे हैं अमेरिका और यूरोप से भारत और चीन और बांग्लादेश और साउथ कोरिया और फिलीपींस जैसे देशों में, उसके चलते देखिए वो नीचे वाला लाइन, वो गरीब देशों में कितने औद्योगिक कामगार हो गए हैं। तो आज दुनिया के 83% औद्योगिक कामगार गरीब देशों में हैं, <coughs> सिर्फ 17% अमीर देशों में रह गए। पहले अमीर देशों के ज्यादा थे, अब कम हो गए, और आज गरीब देशों के अमीर देशों से बहुत ज्यादा बढ़ गए। लेकिन इतने कामगार यदि औद्योगिक कामगार भारत जैसे देशों में हो गए, अभी भारत में नहीं हुए हैं, चीन जैसे देशों में हो गए हैं, तो क्या ये विकास कहलाएगा? इसके लिए चीन को समझने की कोशिश करें।
चीन का अधिकांश उत्पादन जो एक्सपोर्ट होता है वो बहुराष्ट्रीय कंपनियां करती हैं। चीन का 87 परसेंट हाईटेक एक्सपोर्ट अमेरिका जैसे देशों की बड़ी की कंपनियां करती हैं चीन से। और वो यानी मैन्युफैक्चरिंग अमेरिका से चीन में शिफ्ट कर दिए और फिर चीन से एक्सपोर्ट अमेरिका में कर कर वो अपना माल बेचते हैं। कंट्रोल किसके पास है? चीन के पास नहीं है, चीन में आई हुई अमेरिकी कंपनी के पास है। और वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि चीन में कामगारों की तनख्वाह अमेरिका के कामगारों की तनख्वाह की तुलना में फोर परसेंट है, चार टक्के। तो लेबर कॉस्ट कितना बढ़ गया, बच गया ना। तो इसीलिए वो चाइना में शिफ्ट कर रहे हैं। और चाइना में भी जब शिफ्ट करते हैं तो चाइना में सब कुछ नहीं बनता। चाइना में जब शिफ्ट करते हैं तो सिर्फ चाइना में फाइनल असेंबली हो रही है। वो करते क्या है कि कोई भी सामान का अलग अलग पार्ट अलग अलग देशों में बनाते हैं, जहां पे सबसे सस्ता वो बन सके, और उसको फिर चीन में इकट्ठा करते हैं, असेंबल होता है। तो आईफोन जो अमेरिका में 500 डॉलर में बिकता है वो चीन में 179 डॉलर्स में बनता है, लेकिन उसमें चीन का योगदान सिर्फ सिक्स डॉलर्स है, यानी फाइनल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट का सिर्फ साढ़े तीन टक्के। बाकी सारा आईफोन का जो कॉस्ट है 179 डॉलर्स, उसके अलग अलग पार्ट साउथ ईस्ट एशिया और ईस्ट एशिया के तमाम देशों में बनते हैं, वहां से चीन में शिफ्ट किए जाते हैं, वहां पे चीन के कामगार उसको असेंबल करते हैं। आईफोन पे लिखा रहता है make in China, made in China, लेकिन असल में वो मेड इन चाइना नहीं होता। <coughs> तो चीन को क्या मिला? चीन को मिला सिक्स डॉलर्स और नफा 321 डॉलर्स एप्पल कंपनी ले गई। 500 डॉलर में से चीन को छह मिला। ये क्या विकास हुआ? सारे देशों की ये हालत है। एक उदाहरण ले नाइके का, बाकी आंकड़े उधर हैं। नाइके बास्केटबॉल शूज बनाती है, नाइके कुछ नहीं करती, कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं करती। उसने साउथ ईस्ट एशिया के फिलीपींस वगैरह के कई देशों में सब कॉन्ट्रैक्टर फिट किए हुए हैं। वो नाइके को जूता मैन्युफैक्चर करके देते हैं और फिर वो नाइके एक देश में उनको असेंबल कराकर जूता बनवाती है। <clears throat> वो जूता जो डेढ़ सौ डॉलर में अमेरिका में बिकता है, उसका ये सारा लेबर कॉस्ट सिर्फ one percent, one point five dollar आता है बस। इतने सस्ते में ये जूते बनते हैं। वन परसेंट कामगारों को और कामगार के मालिकों को मिलता है और 99 परसेंट नाइके की जेब में जाता है, जो कुछ नहीं करती, मैन्युफैक्चरिंग भी नहीं करती, सिर्फ दुनिया भर में बेचने का काम करती है।
उसका चलते आपको जब सस्ते से सस्ते में कामगारों से काम कराना है तो एक उदाहरण लेते हैं, मेरे पास कई उदाहरण हैं लेकिन एक ही उदाहरण देते हैं, मैतई फैक्ट्री का, जो कीबोर्ड वगैरह बनाती है, वहाँ पे सारे कामगार उस फैक्ट्री में एक असेंबली लाइन में बैठते हैं। हर कामगार को कीबोर्ड होता है ना, वो कीबोर्ड बनाते हैं, तो वो कीबोर्ड रेल की पटरी के जैसे एक कामगार रेल की पटरी में बैठे हुए हैं, कीबोर्ड आगे बढ़ता चले जाता है, कामगार को 1.1 सेकंड मिलता है कीबोर्ड को लगाने में, यूँ, और वो कामगार ये मोशन एक घंटे में 3250 बार करता है। वो कामगार 12 घंटे काम करते हैं, उनको कोई छुट्टी नहीं मिलती, महीने में सिर्फ 2 छुट्टियाँ मिलती हैं। वो कामगार फैक्ट्री के ही कंपाउंड में रहते हैं, बाहर घूमने जाने की इजाजत नहीं है। उनको एक पतला दलिया जैसा कुछ खाना दिया जाता है और फैक्ट्री में ही डॉर्मेट्री अकोमोडेशन है जिसमें कि उनको सिर्फ एक छोटी बाल्टी में स्पॉन्ज बाथ लेने की परवानगी है, उससे ज़्यादा पानी नहीं मिलता। और उस कमरे और खाने के लिए भी उनकी तनख्वाह का 30 टक्के काट लिया जाता है। तो हम मेक इन India के नाम पर इस तरह के कामगारों के साथ कंपटीशन कर रहे हैं दोस्तों, कि तुम हमारे यहाँ आओ, हमारे यहाँ तुमको हम इससे सस्ते में कामगार उपलब्ध कराएँगे। ये स्पर्धा चल रही है। टाइम खत्म हो रहा है। हाँ। और इसके चलते चूँकि कामगारों से इतना ज्यादा काम कराया जाता है, तो चीन में 2010 का आंकड़ा है कि 3,60,000 इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स हुए, जिसमें कि 80,000 लोग कामगार मरे फैक्ट्रियों में। और ये कामगार कहाँ से आ रहे हैं? तो फैक्ट्रियों का जो राष्ट्रीय फैक्ट्री थी, नेशनलाइज पब्लिक सेक्टर कंपनी थी, उनका प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। जो कंबाइंड खेती थी, कम्यून्स जिनको बोलते हैं, और जो गाँव में लोग अपने अपने मिलकर छोटे-छोटे कारखाने चलाते थे, वो सब योजना बनाकर खत्म किया जा रहा है। वो सारे कामगार बेरोजगार हो गए हैं, गाँव के किसान और पब्लिक सेक्टर कामगार। और इसके चलते 120 मिलियन गरीब गाँव के लोग और 60 मिलियन, 120 मिलियन यानी 12 कोटी गाँव की आबादी और 6 कोटी पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज में काम करने वाली आबादी बेरोजगार हो गई है। वो डेस्परेट हैं, उनको कोई भी काम चाहिए, वो अपना घर छोड़कर बड़े-बड़े शहरों में जाते हैं और वहाँ पर किसी भी हालत में काम करने को तैयार रहते हैं, क्योंकि भूखे मरने से अच्छा है कि कुछ काम कर लो, और इसलिए वो मैतई जैसी फैक्ट्री में काम करने को तैयार होते हैं। और उसका परिणाम ये है कि चीन सबसे बड़ा फायदा मल्टीनेशनल्स को हो रहा है, और मल्टीनेशनल्स के चीन में जो दलाल हैं, वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी के अधिकारी और वहाँ के पूंजीपति, उनकी संपत्ति इतनी बढ़ गई है कि 213 डॉलर मिलियनेयर दुनिया चीन की 70 टक्के संपत्ति कंट्रोल करते हैं। इतनी गरीबी अमीरी की खाई बढ़ गई है। तो ये मेक इन इंडिया का असली नारा है, और उस मेक इन इंडिया नारे के चलते यहाँ के लेबर लॉज खत्म किए जा रहे हैं। उतना टाइम नहीं है उसमें जाने का। यहाँ के लेबर लॉज खत्म किए जा रहे हैं ताकि यहाँ के कामगारों को उसी हालत में काम करवाया जाए। 12 घंटे काम करेंगे, सातों दिन काम करेंगे। ये दस हजार रुपए तनख्वाह भी देने को तैयार नहीं है। मिनिमम वेज पर अभी बहस चल रही है। सरकार ने कहा है, पहले बोला दस हजार मिनिमम वेज दे दो, पूंजीपति बोले हम नहीं दे सकते, तो सरकार ने प्रस्ताव वापस ले लिया है। उतना भी तनख्वाह देने को तैयार नहीं है। दस हजार रुपए पूंजीपतियों के लिए कुछ नहीं होता। और उसका ये तब जब 25 साल के globalisation के चलते वैसे ही कामगारों की हालत खराब है, उसको और खराब करने के लिए मोदी सरकार आमादा है। उसका आंकड़ा मैं बहुत संक्षेप में प्रस्तुत करता हूं। ग्रोथ रेट उतना होने के बावजूद भारत में आज बड़ी और छोटी फैक्ट्रियों में मिलाकर जिन कामगारों को थोड़ी जॉब सिक्योरिटी मिलती है उनकी संख्या सिर्फ 46 लाख है। कुल देश की सारी आबादी जो काम करती है उस, उसकी संख्या 46 कोटि है, बाकी बच्चे हो गए, बूढ़े हो गए वगैरह। तो 46 कोटि की आबादी में 46 लाख, यानी अभी सिर्फ जिन लोगों को थोड़े ढंग के जॉब्स हैं वो पूरी आबादी का सिर्फ 1% है फैक्ट्री जॉब्स। पूरी देश की आबादी में जिन लोगों को थोड़े फॉर्मल, यानी ये तो फैक्ट्री आबादी हो गई, फैक्ट्री के अलावा सॉफ्टवेयर वगैरह में भी नौकरियां हैं जिनमें तनख्वाहें अच्छी हैं, तो जिसको फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं किसी भी क्षेत्र में, वो देश की कुल वर्कफोर्स का सिर्फ 7% है। 93% लोग अनऑर्गेनाइज क्षेत्र में काम करते हैं। 10 साल में जिस समय देश का ग्रोथ रेट की बहुत प्रशंसा की जा रही थी 2000 से 2010, उस समय कुल जो नए कामगार यानी जो नौजवान बड़े हुए और नौकरियों की तलाश में आए उनकी संख्या है 17 कोटि, उनमें से सिर्फ 40 टक्के लोगों को नौकरी मिली। 63.5 यानी सवा तीन कोटि, सवा छह कोटि रोजगार पैदा हुए, उसमें से 80% जॉब्स कंस्ट्रक्शन, वो जो सड़कें लोग बनाते हैं और बिल्डिंगें बनाते हैं, आधे रोजगार वहां थे।
चाय की दुकानें जो आपको दिखती हैं, होटलों में जो कामगार इतनी भयंकर हालत में काम करते हैं कि हमारे टिप्स पर वो जिंदा रहते हैं, इस तरह की नौकरियाँ पैदा हुई हैं। 80 परसेंट इस तरह की नौकरियाँ हैं, सिर्फ 2.3 परसेंट फॉर्मल जॉब्स फैक्ट्री में क्रिएट हुए हैं 10 सालों के अंदर। तो ये इसको भी खत्म करना चाह रहे हैं मेक इन इंडिया के नाम पर कि इतने भी फॉर्मल जॉब्स ना रहे हैं, इतनी बेकारी और गरीबी कर दी जाए कि लोग चीन से भी बुरी हालत में काम करने को तैयार रहें, वो हालत पैदा की जा रही। खेती में आए, संक्षेप में वाइंड अप करते हैं। खेती में आपको मालूम ही है, साढ़े तीन लाख, सवा तीन लाख किसान आत्महत्या कर चुके हैं globalisation की नीतियों के चलते। मैं उन नीतियों का वर्णन नहीं करता, एक आंकड़ा जो भारत की खेती का संकट वर्णन करता है, भारत में अनाज का उत्पादन 250 मिलियन टन है, चीन में अनाज का उत्पादन 600 मिलियन टन है। और इतना कम उत्पादन के बावजूद भारत अनाज का 40 परसेंट एक्सपोर्ट करता है, क्योंकि ये बोलते हैं कि उत्पादन ज्यादा हो गया है। उत्पादन ज्यादा नहीं हुआ है, गरीबी और बदहाली की भयंकर हालत है, लोग खाना खाते नहीं, 70 परसेंट से ज्यादा आबादी भरपेट खाना नहीं खाती, तो इनका अनाज का सरप्लस है, ये उस अनाज को एक्सपोर्ट करते हैं। तो खेती का उत्पादन आप आंकड़ा देखिए, मोदी के पिछले दो सालों में मोदी सरकार के उत्पादन जो है वो उसके पहले गिरा है। तो खेती का उत्पादन गिर रहा है और उसको भी आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो यानी खेती कितने संकट में है कि उत्पादन गिर रहा है, किसान आत्महत्या नहीं करेगा तो क्या करेगा। और दूसरी तरफ अमीरों से, गरीबों से छीनकर अमीरों को पैसे दिए जा रहे हैं, वही काम जो यूपीए सरकार कर रही थी। संक्षेप में कुछ आंकड़े, इस साल के बजट में आंकड़ा आया है कि इन्होंने पिछले साल पांच, साढ़े पांच लाख कोटि की अमीरों को टैक्स माफी दी, बैंक लोन माफी मोदी सरकार के पहले साल में बावन हजार कोटि की थी। इस साल के बजट में पीपीपी के नाम पर कंपनियों को पचपन हजार कोटि देने वाले हैं। पब्लिक सेक्टर कंपनियों का निजीकरण जारी रहेगा, उसका आंकड़ा छप्पन हजार कोटि है, जो यानी मिट्टी के मोल बेच रहे हैं। तो ये सारी सब्सिडीज कॉरपोरेट हाउसेस को दे रहे हैं और फिर बोलते हैं कि पैसा नहीं है। एक ऐसे देश में जिसमें गरीबों पर होने वाला खर्चा, आंकड़ा देखिए आखिरी वाला भारत का है सेवन परसेंट, तो यूरोप के देश अपने जीडीपी का तीस टक्के गरीबों पर खर्च करते हैं, उनका जीडीपी बहुत ज़्यादा है। भारत का जीडीपी का सिर्फ सेवन परसेंट ये गरीबों पर खर्च करते हैं। उस देश में शिक्षा पर इन्होंने तीस परसेंट की कटौती की है इस पिछले दो सालों में मोदी सरकार ने। स्वास्थ्य पर तेरह परसेंट की कटौती की है, महिलाओं के बजट में बीस परसेंट की कटौती की है, दलितों पर होने वाले खर्चे में चौंतीस परसेंट की कपाटी की है। बस खत्म हो गया। और इसके चलते इस देश की गरीबी आसमान छू रही है। ये आंकड़े हैं, बीस से तीस परसेंट आबादी भयंकर गरीबी की। सरकार बोलती है कि बीस से तीस परसेंट गरीबी में रहते हैं। इकोनॉमिक सर्वे बोलता है कि बानवे परसेंट लोग असुरक्षित नौकरियों में हैं। सेन गुप्ता कमेटी बोलती है 77 परसेंट। तो सरकार का सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस बोलता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में पिचहत्तर परसेंट लोग मैक्सिमम पाँच हजार रुपये महीना कमाते हैं, पचास परसेंट लोग मैनुअल लेबर करते हैं। तो उत्साह पटनायक बोलती हैं कि देश के वो लोग जो भरपेट खाना नहीं खा पाते उनकी संख्या 65-70 से बढ़कर पिचहत्तर टक्के हो गई है। ये गरीबों की हालत है। तो अमीरों की हालत ये है कि आज देश का टॉप वन परसेंट फोर्टी नाइन परसेंट संपत्ति ओन करता है, टॉप फाइव परसेंट पैंसठ परसेंट ओन करता है। इस देश के अब्जाधीश पिछले साल में दुप्पट हो गए हैं, नब्बे की संख्या हो गई है, और वो गरीब लोगों की कुल संपत्ति का ये अब्जाधीश दुप्पट संपत्ति ओन करते हैं। ये फासिस्टों का असली एजेंडा है। तो एक तरफ गरीबों पर हमला बोल रहे हैं, तो दूसरी तरफ उन्हीं गरीबों को धर्म के नाम पे, जात के नाम पे बांट रहे हैं। ये उनका असली एजेंडा है, ये हमको समझना होगा। ये असली एजेंडा, मैं उसके बाकी पहलुओं पर नहीं जाता। ये आर्थिक संकट जो भयंकर गरीबी, चीन से तुलना कीजिए, चीन में उन्होंने ग्रामीण इलाका तबाह कर दिया है, पब्लिक सेक्टर को प्राइवेटाइज कर दिया है, करोड़ों लोगों को बेकार कर दिया है, उन बेकारों से अमेरिका के लिए काम करवा रहे हैं। हम कह रहे हैं कि नहीं नहीं, हम तुमसे आगे बढ़ जाएंगे। ये स्पर्धा चल रही है कि कौन ज्यादा अपने लोगों को बदहाल करेगा। तो दोस्तों, अंत में दो मिनट, पांच मिनट और ले लें। हाँ, ओपन सेशन बिना माइक के कर लेंगे। तो दोस्तों, इस भयंकर हालत में बहुत सारे लोगों को निराशा होती है कि कुछ नहीं किया जा सकता। वो कहते हैं कि चलो आपकी बात मान ले, तो आरएसएस और पूंजीपति मिलकर इतनी बड़ी ताकत, दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां उनके सामने क्या लड़ेंगे। ठीक बात है, ये निराशा का माहौल है। लोग डेस्परेट होते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन एक लेखक है, उनका कोटेशन मैं आपको दिखाता हूं। उर्सुला गुइन फेमिनिस्ट लेखक है, वो कहते हैं कि हम पूंजीवाद में रहते हैं। राजाओं के जमाने में भी लोगों को लगता था कि राजाओं की ताकत बहुत ज्यादा है, हमने उनके साम्राज्य को उखाड़ दिया, कोई भी दुनिया की ताकत इंसान बदल सकता है। उस काल में, सामंती काल में, जब डेमोक्रेसी नहीं थी, जब इस तरह की मीटिंग हम नहीं कर सकते थे, उस काल में लोगों ने लड़कर राजाओं को नेस्तनाबूद कर दिया, तो पूंजीवाद को हम क्यों नहीं कर सकते? कर सकते। उन्होंने दुनिया को गुलाम बनाया। 500 साल तक भारत की गुलामी से ज्यादा भयंकर हालत दक्षिण अमेरिका की थी। वो लोग हिम्मत नहीं हारे। 500 साल के बाद अंत में लड़के आज इवो मोरेल्स बोलीविया का राष्ट्रपति बनता है। उन नेटिव्स का, उसकी कहानी जब मैंने अभी जयपुर में बताई तो प्रीतम पाल और साथी रो रहे थे कि इतना भी अत्याचार हो सकता है। उतना अत्याचार झेल कर भी वो लोग आदिवासियों ने अपना नेता आज वहां का राष्ट्रपति बना रखा है। तो जब इतनी भयंकर हालत में भी लोग लड़के जीत सकते हैं, तो हम क्यों नहीं इस व्यवस्था से लड़ सकते? गजब की लड़ाइयां चल रही हैं, लड़ाइयां गजब की चल रही हैं, हमको उसकी कहानियां सुनने को नहीं मिलती। एक अभी मैंने कहानी पढ़ी, इतनी इंस्पायरिंग, आपको बताता हूं। तुर्की और सीरिया के बॉर्डर पर एक छोटा सा इलाका है रोजावो, वेस्टर्न कुर्दिस्तान बोलते हैं। वहां पे महिलाओं का संगठन है और जो महिला जिसने वो रिपोर्ट लिखी ग्रीन लेफ्ट वीकली में, वो कहती है कि ये शायद दुनिया का सबसे ज़्यादा डेमोक्रेटिक और जेंडर इक्वालिटी वाला एक्सपेरिमेंट वहाँ की महिलाओं ने किया हुआ है। उन्होंने उस इलाके को आईसिस से मुक्त कराकर वो इलाका ऑटोनॉमस किया है, उतनी कठिन हालत में कि पता नहीं वो कब तक उस इलाके को बनाए रखेंगे, उसमें भी उन्होंने अपने आदर्शों को लागू करने की कोशिश की है। तो जो लोग मौत का सामना करते हुए उनका भविष्य इतनी भयंकर ताकत आईसिस से लड़ते हुए उन्होंने अपना इलाका आजाद कराकर और वहां पर जेंडर इक्वालिटी और डेमोक्रेटिक सोसाइटी बना रखी है, उनकी हिम्मत देखकर क्या हम नहीं लड़ सकते अपने समाज में? क्यों नहीं लड़ सकते?
एक छोटा सा शहर है अमेरिका में रिचमंड, शेवरॉन नाम की कंपनी जो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से है, उसका तेल का कारखाना है। उस कम अभी तक उस शहर का सारे मेयर उसकी कंपनी के होते थे, क्योंकि भयंकर पॉल्यूशन है। लोग तंग आ गए, उन्होंने तय किया कि हम चुनाव लड़ेंगे, अपना मेयर खड़ा करेंगे। शेवरॉन ने अरबों डॉलर उस छोटे से शहर में खर्च किए लोगों को खरीदने को, लोग टस से मस नहीं हुए, अपना मेयर चुना और शेवरॉन पर रोक लगा दी। छोटी छोटी लड़ाइयां हैं अपने देश में। डोंगरी कोंड, उन्होंने नियामगिरी की पर्वत पे लड़ाई जीत ली, दुनिया की बड़ी कंपनी वेदांत से लड़के। डोंगरी कोंड, सामान्य लोग, आठ हजार की आबादी, दुनिया की बड़ी कंपनियों से लड़के जीत गए। ये सब लड़ सकते हैं तो हम क्यों नहीं लड़ सकते? तो चलिए बड़ी बड़ी लड़ाइयों की बात करें। दुनिया भर में ये छोटी छोटी, ये ठीक बात है, ये लड़ाइयां व्यवस्था बदलने की लड़ाइयां नहीं, स्थानीय लड़ाइयां हैं, लेकिन व्यवस्था बदलने की लड़ाइयां भी चल रही हैं। क्लासिक उदाहरण कॉर्बिन का है। आप अखबार में खबर नहीं पढ़ रहे, आ ही नहीं रही। कॉर्बिन सोशलिस्ट, लेबर पार्टी का सोशलिस्ट अध्यक्ष बन गया है। उसने पूरा एजेंडा लिया हुआ है कि नीतियां बदलेंगे, ये जो गरीबों पर हमला हो रहा है ये रोकेंगे, युद्ध रोकेंगे, न्यूक्लियर वेपन रोकेंगे। तो सारे एमपीज उसके खिलाफ हो गए। उन्होंने कॉर्बिन को लेबर पार्टी के प्रेसिडेंटशिप से हटाने की कोशिश की तो सारे इंग्लैंड के कामगारों ने बंद किया, हड़तालें की, आंदोलन किए और लेबर पार्टी को मजबूरी में कहना पड़ा कि नहीं, कॉर्बिन चुनाव में मतलब हमारा लीडर बना रहेगा। छोटी लड़ाई नहीं लड़ी, एक फोटो नहीं आई अखबार में कि कॉर्बिन के समर्थन में दसियों हजार की संख्या में लगातार मोर्चे चलते रहे। और ऐसी ही लड़ाइयां दक्षिण अमेरिका में चल रही हैं, साउथ अफ्रीका में चल रही हैं, तो ये लड़ाइयां दुनिया भर में चल रही हैं। कॉर्बिन की रैली की फोटो है, निश्चय बोल रहे हैं, ये इवो मोरेल्स है, ये वेदांत है और ये कॉर्बिन की रैली की फोटो है। देखिए कितने लोग हैं इंग्लैंड में। तो दोस्तों, एक तरफ पूंजीपति घराने दुनिया पे शासन करने की कोशिश कर रहे हैं। ये सही बात है कि एक लंबा इतिहास है संघर्षों का। हम निराश इसलिए होते हैं क्योंकि हम थोड़ा इतिहास नहीं देखते, हम पीछे नहीं देखते, हमको मालूम नहीं होता कि दुनिया बदलती रही है, ये लड़ाइयां चल रही हैं, तो हम निराश होते हैं। बात क्या है, असल में दुनिया वैसे हर समय बदलती रहती है, परिवर्तन निरंतर है, लेकिन परिवर्तन कब होगा, किस दिशा में होगा, कहना मुश्किल है। ये जो जिंदगी की अनप्रेडिक्टेबिलिटी है, यही तो जिंदगी की खूबसूरती है कि पता नहीं कल क्या होगा। सब कुछ तय है तो जिंदगी में जीने का मजा नहीं है ना। मजा ही इसलिए क्योंकि कल क्या होगा हम नहीं जानते। कोशिश की जाए, कल क्या होगा मालूम होगा तो हम कोशिश नहीं करेंगे ना। तो कोशिश करना जरूरी है और यही जिंदगी की खूबसूरती है। ऑस्कर वाइल्ड बोलते हैं टू एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, यही समझदार होने की निशानी है। हमारे देश में ही देखिए, रोहित वेमुला ने जिस दिन आत्महत्या की उस दिन निराशा का माहौल था। वो खुद वहां पर थोड़े से विद्यार्थी लड़ रहे थे, उनका कोई बहुत ज्यादा समर्थन नहीं हो रहा था। रोहित वेमुला ने आत्महत्या कर ली। कौन जानता था कि रोहित वेमुला की आत्महत्या के बाद देश भर में आंदोलन खड़ा हो जाएगा, इस मंच से भी रोहित वेमुला पर नाटक किया जाएगा? कोई जानता था? यही तो अनप्रेडिक्टेबिलिटी है कि कल क्या होगा हम नहीं जानते। हर आत्महत्या से आंदोलन खड़ा नहीं होता, नहीं तो वो सॉल्यूशन बन जाएगा ना, आत्महत्या कर लो। तो कौन सी आत्महत्या से होगा और कौन सी से नहीं होगा हम नहीं जानते। जिस दिन कन्हैया को दिल्ली कोर्ट में ले गए और आरएसएस के, अ, तथाकथित पता नहीं कौन गुंडे थे, भाजपा प्रेरित ही रहे होंगे, उन्होंने कन्हैया पर हमला किया, उस दिन डिप्रेसिंग था कि बताओ कोर्ट में भी हमला हो जाता है। लेकिन जब कन्हैया पहुंचा वापस जेल से निकलकर, तो इतनी बड़ी संख्या में विद्यार्थियों ने उसका स्वागत किया कि सारे टीवी चैनल्स को उसका समर्थन करना पड़ा और उसके पूरी उसकी भाषण को लाइव रिकॉर्डिंग करनी पड़ी। कौन जानता था? उसके पहले कन्हैया का नाम कोई नहीं जानता था। ओवरनाइट वो देश का हीरो बन गया। बना कि नहीं बना? कौन जानता है कल क्या होगा? तो जब आप ये नहीं जानते कि कल क्या होगा तो फिर क्यों ना कोशिश की जाए, है ना? यही एस्मा महफूज जो इजिप्ट में जो क्रांति हुई जिसने मुबारक को भगाया, वो कहती है जब तक कोई उम्मीद नहीं है तब तक कोई उम्मीद नहीं होगी, लेकिन जैसे ही तुम स्टैंड लोगे तब उम्मीद की संभावना बन जाती है। तो दोस्तों, अंत में एक और मुद्दा, दो मिनट, क्योंकि वो मुद्दा रखना जरूरी है। क्रांति के बारे में देखिए, हम लोग जिस समय क्रांति में आए, ये मैं कई लोगों को जानबूझ के एड्रेस करके मुद्दा बोलना चाहता हूं। हम लोग जिस समय आंदोलन में आए हमको लगता था कि क्रांति मतलब बस सत्ता परिवर्तन, हम जब सत्ता में आएंगे, हम क्रांतिकारी सत्ता में आएंगे, वही परिवर्तन होगा। वो क्रांति का बहुत नैरो डेफिनेशन है। क्रांति का मतलब सिर्फ उतना नहीं होता। ये ठीक बात है कि अंततः हमको सरकार में आना होगा, वैकल्पिक नीतियां लागू करनी होंगी, लेकिन तब तक क्या कुछ नहीं किया जा सकता? बहुत कुछ किया जा सकता है। असल में क्रांति का मतलब है, मालूम क्या है? रिवॉल्यूशन का मतलब है रोटेट करना। तो धीरे धीरे भी हो सकता है, है ना? तो बात क्या है, दुनिया में परिवर्तन आप बारीकी से देखेंगे तो परिवर्तन होते चले जा रहे हैं। दलितों की चेतना बनती चली जा रही है। सारे गुजरात में उन्होंने मोदी के नाक में दम कर रखा है, हजारों की संख्या में सड़कों पर आ गए। उसके पहले जब खूब अत्याचार महिलाओं पे हुए, लोगों ने जब निर्भया पर अत्याचार हुआ, ज्योति सिंह पर, तो महिलाओं ने बोला बस, और सड़कों पर आ गई और देश भर में आग हो गई। तो परिवर्तन कभी धीरे होगा, कभी तेज होगा। ये ठीक बात है कि अंततः लड़ाई वहीं पहुंचेगी कि समाज में पुरोगामी शक्तियां संगठन बनाकर कब सत्ता में आएंगी, लेकिन जो हम अपना काम करते चले जाते हैं और उस, उसमें जो क्रमशः परिवर्तन, लोगों की चेतना बदलता चले जाता है, हमको उस परिवर्तन को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ऑक्यूपेंट मूवमेंट, ऑक्यूपाई मूवमेंट आज टूट गया है, लेकिन हारा नहीं है। उनका नारा क्या था कि तुम एक परसेंट हो, हम 99 परसेंट हैं। यानी उनको समझ में आया कि एक परसेंट लोग हम पे राज कर रहे हैं। लोगों को जब ये समझ में आ जाता है तो भले ही उस आंदोलन टूट जाए, वो दोबारा और दसियों आंदोलन खड़े करेंगे। कई आंदोलन खड़े किए हैं, मैं उनकी सूची अभी नहीं गिना रहा, टाइम नहीं है। तो आंदोलन कभी मरता नहीं है, वो जो चेतना पैदा करता है। हम जब पत्रक लोगों में बांटते हैं तो वो पत्रक मरते नहीं हैं, वो कहीं ना कहीं अपनी बात फैलाते हैं। कल वो कहाँ परिवर्तन पैदा करेंगे। ये आंदोलन वैसा ही है। कहा जाता है यहां पर तितली पंख फड़फड़ाएगी, बेंगलोर में उसका असर होगा। हमने पंख फड़फड़ाए, बेंगलोर के साथी बोले हम आपसे प्रेरित हैं, है ना? तो लेकिन परिवर्तन, असल में परिवर्तन की ये परिभाषा भी प्रॉब्लमेटिक है ना कि समाज कब बदलेंगे। हम भी तो बदल रहे हैं, हमारे साथी बदल रहे हैं, ये भी तो परिवर्तन है। हम जब ग्रुप बिल्ड करते हैं, बाकी कोई बदले ना बदले, आप लोगों पे असर पड़ा कि नहीं पड़ा आज की मीटिंग का? बोलो, परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। और आपसे ज्यादा जो लोग हमारे साथ सक्रिय हैं वो बदले, उनके ज्ञान में रुचि पैदा हुई। जो पहले कभी पढ़ते नहीं थे वो आज रीडिंग कैंप लगाते हैं, जिन्होंने कभी किताबें नहीं पढ़ी, बोर हो गए। वो लोग इतनी रचनाएं करते हैं क्रिएटिव, क्या वो बदले कि नहीं बोले? उनकी क्रिएटिव क्षमताएं विकसित हुई, परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ?
वो भाषण देना सीखे। श्री जिसने भाषण दिया चार साल पहले, पांच साल पहले, वो मीटिंग में आकर चुप बैठा रहता था, आज वो इस मंच से भाषण देता है। परिवर्तन हुआ। तो बहुत परिवर्तन होते हैं, समाज में होता है, हमारे साथी बदलते हैं, हम बदलते हैं, हम लगातार बदलते चले जाते हैं, ये भी तो परिवर्तन है। तो हम ये जो लड़ाई लड़ते हुए जब तक हम सत्ता में आएंगे कुछ नहीं होगा, ये बहुत नैरो नजरिया है। हम कुछ कर रहे हैं और उस करने के दौरान हम बदल रहे हैं, ये भी तो एक परिवर्तन है। इसको भी क्यों नहीं रिकॉग्नाइज किया जाए, इसमें भी क्यों ना मजा लिया जाए। लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है, बस वो प्रॉब्लम ये है कि हम हर समय कुछ चाहते हैं कि हमने क्या किया, है ना। कुछ चाहने की क्या जरूरत है, जिंदगी एंजॉय की जाए। हमारा ये जीने का तरीका है, हम ऐसे जीते हैं, हम दुनिया को समझते हैं तो हमको मजा आता है। मैंने जब पहली बार मैन्स वर्ल्डली गुड्स पढ़ी तो तीन दिन कॉलेज में घूम रहा था सिर उठाकर कि वाह दुनिया कैसी चलती है, मेरे को समझ में आ गया। हम इतने साथियों के साथ करीबी में रहते हैं, उनके साथ इतना करीबी का नाता है कि जब हमारे में से कोई अस्पताल में बीमार पड़ता है तो बारी-बारी से इतने लोग ड्यूटी लगा देते हैं कि समझ में नहीं आता वो डॉक्टर को कि तुम्हारे इतने रिश्तेदार कहां से आ गए। हमारे साथी, आप उनको देखिए, उनकी कलात्मक क्षमता विकसित कर, किसमें मजा नहीं आता। जो हम खिल रहे हैं, हमारे साथी खिल रहे हैं, आपस में जो मजा आ रहा है, हम आपस में संघर्ष भी करते हैं, एक दूसरे की आलोचना भी करते हैं, खूब तीखे झगड़े करते हैं, लेकिन उतना ही प्यार भी गहरा होता है। अपनों के साथ झगड़ा किया जाता है ना। तो ये काम इतना मजेदार है, जैसे कि हम ये रोज किसी से प्यार कर रहे हो। प्यार में जो मजा आता है वही इस काम में मजा आता है। आप भी शामिल होइए। धन्यवाद।